Good evening everyone, welcome to civil services study. Next test पर आ जाइए। टेस्ट नंबर ये 823 है UPPCS के लिए और ये है Part-5 उत्तर प्रदेश स्पेशल का। ठीक है, तो 2 से 3 सेकंड का टाइम मिलेगा एक प्रश्न को पढ़ने के बाद अपना भी सोचेगा कि आंसर क्या होगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, वहाँ पर आप टेस्ट नंबर 1 से लेकर पहुँच सकते हैं 823 पर। यूपीएससी सिविल सेवा की प्रारंभिक परीक्षा समाप्त हो गई है दो चरणों में, जीएस और सी सेट, और UPPCS की है 24 अक्टूबर 2021 को। हर दिन प्रैक्टिस करते रहिए, मात्र 13-14 दिनों का समय शेष है केवल। तो पहला प्रश्न, उत्तर प्रदेश के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट गलत है? उत्तर प्रदेश का जनघनत्व 829 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है और दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार एक से ग्यारह के दौरान उत्तर प्रदेश के जनघनत्व में जो वृद्धि हुई है वो 139 हुई है। ठीक है, यानी 10 साल में से एक सौ उनतालीस इसमें माइनस कर दीजिए, जितनी होगी वो 2001 की जनगणना का जनघनत्व होगा यूपी का। उत्तर प्रदेश का दूसरा सर्वाधिक जनघनत्व वाला राज्य, जनघनत्व वाला जिला या जनपद लखनऊ है। न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला उत्तर प्रदेश का ललितपुर है। ये सारे सवाल 2011 की जनगणना के अनुसार हैं, क्योंकि नई तो हुई नहीं अभी तक कोविड के चक्कर में। तो पहला वाला करेक्ट है, दूसरा वाला भी करेक्ट है, तीसरा वाला गलत है। देखिए ये पता होना चाहिए आपको, पहला और दूसरा तो पता ही होना चाहिए। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक पॉपुलेशन ऑफ डेंसिटी वाला जो जिला है वो है गाजियाबाद, और गाजियाबाद के बाद है वाराणसी। ठीक है, लखनऊ तो है ही नहीं तीनों में, शुरू के तीन में भी नहीं है। और न्यूनतम जनघनत्व वाला जिला जो है वो ललितपुर है, ये वाला स्टेटमेंट करेक्ट है। तो देखिए उत्तर प्रदेश के सर्वाधिक जनघनत्व वाले जो तीन जिले हैं याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा गाजियाबाद, उसके बाद वाराणसी और तीसरे पर है लखनऊ। सॉरी है वही है लखनऊ है तीसरे पर है, लेकिन दूसरे पर नहीं है, इसलिए गलत है पहला वाला स्टेटमेंट। और यूपी का जो न्यूनतम जनघनत्व वाले वो तीन जिले हैं वो है ललितपुर, सोनभद्र और तीसरा है हमीरपुर। इंपॉर्टेंट है पहला और दूसरा याद रखना। क्वेश्चन नंबर 2 पर आ जाइए। 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता कितनी है? 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश की महिला साक्षरता दर कितनी है? देखिए 67.70 तो पुरुष साक्षरता है, तो इसको एलिमिनेट कर दीजिए। 47 से तो 10 ज़्यादा है कम से कम, इतनी भी नहीं है। कितनी है? सत्तावन दशमलव दो शून्य प्रतिशत सी। तो उत्तर प्रदेश की कुल साक्षरता पहले तो याद रखिए 67.70% और पुरुष साक्षरता है कितनी? 77.30% और महिला साक्षरता है 57.20%। इंपॉर्टेंट है तीनों के तीनों। एक चीज़ और, उत्तर प्रदेश की ग्रामीण साक्षरता कितनी है कुल? तो ग्रामीण साक्षरता जो है उत्तर प्रदेश की कुल साक्षरता से कुछ कम है, 65.46%। और नगरीय साक्षरता कितनी है अगर देखा जाए तो वो है 75.14%। और 2001 से 11 के दौरान उत्तर प्रदेश की जो औसत साक्षरता में वृद्धि हुई है वो हुई है 11.4%।
तीसरा प्रश्न है, उत्तर प्रदेश के निम्नलिखित में से किस जिले में साक्षरता सर्वाधिक है? देखिए वैसे तो गौतम बुद्ध नगर में सबसे ज़्यादा है, गौतम बुद्ध नगर के बाद किसमें है? कानपुर नगर में है, ठीक है। तो सर्वाधिक साक्षरता वाले उत्तर प्रदेश के तीन जिले गौतम बुद्ध नगर, उसके बाद कानपुर नगर और तीसरा है औरैया। और सबसे कम साक्षरता वाले जिले शुरू के दो याद रखिएगा, श्रावस्ती और बहराइच, और तीसरे पर है बलरामपुर। नंबर फोर पर आ जाइए, दो हज़ार ग्यारह, दो हज़ार एक से ग्यारह के दौरान उत्तर प्रदेश की औसत दंशकीय वृद्धि दर कितनी है? दो हज़ार एक से ग्यारह के दौरान उत्तर प्रदेश की औसत दंशकीय वृद्धि दर है बाईस दशमलव बीस दशमलव दो दो प्रतिशत। तो दंशकीय वृद्धि दर पर बात करें तो 2001 से 11 के दौरान औसत दंशकीय वृद्धि दर है बीस दशमलव दो दो प्रतिशत और सर्वाधिक दंशकीय वृद्धि दर वाले जो तीन जिले हैं उत्तर प्रदेश के वो है गौतम बुद्ध नगर सबसे ज़्यादा है, उससे कम गाजियाबाद और तीसरे नंबर पर है श्रावस्ती। और न्यूनतम दंशकीय वृद्धि दर वाले जिले भी याद रखिएगा, कानपुर नगर सबसे न्यूनतम, उसके बाद हमीरपुर और तीसरा है बागपत। नंबर फाइव पर आ जाइए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश के किस जिले में सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात है? शिशु लिंगानुपात मतलब जीरो से छः की बात हो रही है, टोटल मत लगा लीजिएगा, ठीक है। सबसे सर्वाधिक है, सबसे अच्छा है, मतलब बलरामपुर में है सबसे अच्छा। तो शिशु लिंगानुपात यानी उत्तर प्रदेश में जीरो से छः वर्ष की आयु अगर टोटल देखा जाए तो 902 है, ठीक है। और सर्वाधिक शिशु लिंगानुपात वाला जो जिला है वो है बलरामपुर। अगर बलरामपुर ऑप्शन में नहीं होगा तो संत कबीर नगर और तीसरे पर बहराइच है। और सबसे खराब यानी सबसे कम शिशु लिंगानुपात वाला जो जिला है जीरो से छः वो है बागपत। बागपत के बाद गौतम बुद्ध नगर और गाजियाबाद है तीसरे पर। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश का निम्नलिखित में से कौन सा जिला सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशतता वाला है? सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशतता में कौन है बताइए? मुरादाबाद नहीं है, वाराणसी नहीं है, गाजियाबाद या कानपुर नगर? गाजियाबाद है। तो सर्वाधिक नगरीकरण प्रतिशतता वाला जिला है उत्तर प्रदेश का गाजियाबाद, और गाजियाबाद के बाद है देखिएगा लखनऊ, लखनऊ के बाद है कानपुर नगर। नंबर सेवन पर आ जाइए, देश में जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश, ठीक है, देश में जनसंख्या की दृष्टि से, आंसर ही बोल दिया गलती से, देश में जनसंख्या जनसंख्या की दृष्टि से अनुसूचित जाति यानी एससी आबादी वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश ही है इसका आंसर, ठीक है। तो उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या में अनुसूचित जातियों का प्रतिशत कितना कितना है? बीस दशमलव सात प्रतिशत। अब देश में जनसंख्या की दृष्टि से सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जो राज्य है वो है उत्तर प्रदेश, ठीक है। ऊपर जिला बोला है क्या? राज्य उत्तर प्रदेश है। यूपी का सर्वाधिक अनुसूचित जनसंख्या वाला जिला, अगर थोड़ा डीप पूछ लेगा, पहला भारत से उत्तर प्रदेश में आइए, ठीक है, सबसे ज़्यादा एससी आबादी। और यूपी में भी एससी आबादी किस ज़िले में सबसे ज़्यादा है? सीतापुर में। और देश में जनसंख्या की दृष्टि, जनसंख्या की प्रतिशतता की दृष्टि से सर्वाधिक अनुसूचित जाति वाला जो राज्य है वो भी याद रखिएगा, वो पंजाब है। ठीक है, क्लियर हुआ फंडा। देश में सबसे ज़्यादा एससी जनसंख्या उत्तर प्रदेश में, और एससी जनसंख्या प्रतिशतता के आधार पर किसमें, वो है पंजाब में, याद रखना। ठीक है, मतलब टोटल इतने लोगों में इतनी जनसंख्या एससी आबादी की यूपी में, और इतने में भी सर्वाधिक प्रतिशत है किनका, एससी आबादी का, वो है पंजाब में। क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति मतलब एसटी जनसंख्या वाला जिला है कौन सा? यह है सोनभद्र। ठीक है, तो सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति यानी एसटी आबादी है उत्तर प्रदेश के सोनभद्र जिले में। अगर ऑप्शन में सोनभद्र नहीं है तो बलिया जिले में, और बलिया के बाद है तीसरे पर देवरिया। और सबसे कम अनुसूचित जनजाति यानी एसटी जनसंख्या है उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश के बागपत में, और उसके बाद कन्नौज में, और फिर बदायूं में। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य की सबसे बड़ी जाति है कौन सी? जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश, ये तो उत्तराखंड के एलिमिनेट कर दीजिए, थारू है थारू। तो जनसंख्या की दृष्टि से उत्तर प्रदेश राज्य की सबसे बड़ी जनजाति है, ठीक है, थारू। और जनसंख्या की दृष्टि से राज्य की सबसे छोटी जनजाति है वो है बनरावत। दसवां प्रश्न क्या कहता है? उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक स्लम आदि आबादी वाले तीन जिले निम्नलिखित में से कौन से हैं? अगर पूरे भारत में पूछा जाए तो महाराष्ट्र में सर्वाधिक स्लम आबादी रहती है, लेकिन उत्तर प्रदेश के वो कौन सा जिला है जिसमें सबसे ज़्यादा स्लम आबादी है? मेरठ की ज़्यादा है, ठीक है, गाजियाबाद को एलिमिनेट कर दीजिए। मेरठ के बाद है आगरा की, और आगरे के बाद है कानपुर की। ये शुरू के वन, टू और थ्री हैं, तो ए इसका आंसर हो जाएगा। तो उत्तर प्रदेश राज्य में सर्वाधिक स्लम आबादी वाले तीन जिले मेरठ, मेरठ के बाद आगरा, आगरे के बाद कानपुर। और देश में सर्वाधिक स्लम आबादी वाले राज्य कौन कौन से हैं? महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के बाद आंध्र प्रदेश, और आंध्र प्रदेश के बाद है पश्चिम बंगाल। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक और सबसे कम जनसंख्या किन दो धर्मों को मानने वालों की है? उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक जनसंख्या है हिंदू धर्म को मानने वालों की, और सबसे कम जनसंख्या है जैन धर्म को मानने वालों की। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। तो सर्वाधिक जनसंख्या हिंदू धर्म को मानने वालों की है यूपी में, और सबसे कम जनसंख्या है जैन धर्म को मानने वालों की। यदि हम धार्मिक जनसंख्या के आधार पर उत्तर प्रदेश को घटते हुए क्रम में देखें तो सर्वाधिक जनसंख्या हिंदू धर्म, उसके बाद मुस्लिम धर्म, उससे कम है सिख धर्म, उससे कम बौद्ध धर्म, बौद्ध से कम है ईसाई, और ईसाई से भी कम है जैन धर्म।
बारहवां प्रश्न है, उत्तर प्रदेश की जनगणना में धर्म के आधार पर न्यूनतम साक्षरता दर किस धर्म की है? धर्म के आधार पर न्यूनतम साक्षरता दर किसकी है? मुस्लिम धर्म की है। अगर अधिकतम पूछा जाए तो, तो जैन धर्म की है। जैन धर्म की है सबसे ज़्यादा तिरानवे दशमलव दो प्रतिशत साक्षर हैं जैन धर्म के लोग, और मुस्लिम धर्म के सैंतालीस दशमलव आठ प्रतिशत की आबादी है साक्षरता में। यानी उत्तर प्रदेश की जो कुल महिला का अनुपात था सत्तावन दशमलव दो शून्य इतना ही था ना, इससे भी कम हो गई दस। तेरहवां प्रश्न है, 2011 की जनगणना के अनुसार उत्तर प्रदेश में किस धर्म का सर्वाधिक लिंगानुपात है? ये अच्छा प्रश्न है, इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है। इसका उत्तर क्या है? सर्वाधिक लिंगानुपात किस धर्म में? ईसाई धर्म में। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी। तो सर्वाधिक लिंगानुपात ईसाई धर्म में है। नौ सौ इकसठ महिलाएँ हैं एक हज़ार पुरुषों पर, और सिख धर्म का सबसे कम है उत्तर प्रदेश में, एक हज़ार पुरुषों पर केवल आठ सौ सतहत्तर ही महिलाएँ हैं। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए, उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल भारत के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत है? सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत, सोलह दशमलव सात प्रतिशत, ग्यारह दशमलव पाँच प्रतिशत, इनमें से कोई नहीं। इनमें से कोई नहीं होगा क्योंकि आंसर इन तीनों में से एक है। कौन सा है वो? सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत। तो उत्तर प्रदेश का क्षेत्रफल है दो लाख चालीस हज़ार नौ सौ अट्ठाईस वर्ग किलोमीटर। भारत के क्षेत्रफल का लगभग सात दशमलव तीन तीन प्रतिशत है। क्षेत्रफल की दृष्टि से उत्तर प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है। पहला कौन सा है? राजस्थान। दूसरा कौन सा है? मध्य प्रदेश। तीसरा कौन सा है? महाराष्ट्र। और चौथा उत्तर प्रदेश। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन पर आ जाइए, अंतिम प्रश्न है ये, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक और सबसे कम क्षेत्रफल वाले जिलों को इंगित करता है? सबसे अधिक क्षेत्रफल तो आपने पढ़ा ही होगा, लखीमपुर खीरी का है। ठीक है, गाजियाबाद को एलिमिनेट कर दीजिए, प्रयागराज को एलिमिनेट कर दीजिए। सबसे कम किसका है लेकिन? हरदोई या हापुड़? हरदोई या हापुड़? हापुड़। तो लखीमपुर खीरी और हापुड़ हो जाएगा सर्वाधिक और सबसे कम। तो सर्वाधिक क्षेत्रफल वाले उत्तर प्रदेश के तीन जिले लखीमपुर खीरी, उसके बाद सोनभद्र। अगर लखीमपुर खीरी सोनभद्र, लखीमपुर खीरी नहीं है तो सोनभद्र लगाइएगा, उसके बाद हरदोई। और सबसे कम क्षेत्रफल वाला उत्तर प्रदेश का जिला है हापुड़, ठीक है, और उसके बाद गाजियाबाद, और उसके बाद है भदोही, ठीक है। कम कम है लेकिन इनका सब सबसे कम से थोड़ा ही कम है क्षेत्रफल में, ठीक है, लेकिन इसकी जो पॉपुलेशन ऑफ डेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा है पूरे यूपी में। सबसे ज़्यादा लोग उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद में निवास करते हैं जन घनत्व के आधार पर देखा जाए तो। उसके बाद क्या था? वाराणसी। फिर क्या था तीसरे पर? लखनऊ, ठीक है। तो हर तरह से प्रश्न किसी भी तरह से पूछा जा सकता है। कोशिश करिएगा कि शुरू के दो या थोड़ा और टफ कर देगा तो तीन तक तो याद ही रखना। तो इनकी प्रैक्टिस एक बार कर लीजिएगा। ये उत्तर प्रदेश विशेष का अपना पांचवा पार्ट था, ठीक है। चार टेस्ट ऑलरेडी कंप्लीट हो गए, और वो जो है प्लेलिस्ट में डाल रखे हैं। धन्यवाद।